दोस्तों, मुझे आप में से ज्यादातर लोगों के ऐसे कमेंट्स बहुत ज्यादा आते हैं कि मैं आपको पार्ट टाइम कमाई का कोई ऐसा तरीका बताऊं जिसके बारे में आज तक बहुत कम लोगों को जानकारी हो, ताकि आप जल्दी से कमाई शुरू कर सकें और बहुत अच्छी कमाई भी कर सकें। क्या आप गूगल से, जी हां, गूगल से बहुत अच्छी पार्ट टाइम कमाई करना चाहते हैं और वो भी अपने घर बैठकर? आज के वीडियो में मैं आपको गूगल की ही दो अलग-अलग साइट से पार्ट टाइम कमाई करना सिखाऊंगा, वो भी US Dollars में और वो भी सिर्फ आपके मोबाइल फोन से ही। फिर आप चाहे स्टूडेंट हैं, हाउसवाइफ हैं, कोई जॉब करते हैं या बिजनेस करते हैं, आप बहुत अच्छी पार्ट टाइम कमाई कर पाएंगे अपने घर बैठकर, अपने खाली समय में। आपको laptop की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, अपने नए पुराने मोबाइल फोन से ही आप कमाई कर पाएंगे। आप इस वीडियो में मेरे साथ अंत तक बने रहिए। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरा नाम है Sanjeev Kumar Jindal. मैं पिछले 26 सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट प्रोफेशनल हूं और इतने सालों के एक्सपीरियंस के दम से ही मैं आपके लिए फुल टाइम जॉब और part time job से रिलेटेड वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता हूं। देखिए दोस्तों, सारे इंटरनेट पर लाखों वेबसाइट्स हैं और मोबाइल ऐप्स हैं, पर गूगल से ज्यादा भरोसेमंद कोई भी वेबसाइट या मोबाइल ऐप हो ही नहीं सकती है। दोस्तों, मैं आज के वीडियो में आपको बिल्कुल नए, अनसुने और अनोखे तरीके से पार्ट टाइम कमाई करने का तरीका सिखाने जा रहा हूं। देखिए दोस्तों, कोरोना वायरस के कारण सारी दुनिया में पढ़ाई या एजुकेशन online हो गई है और इसके कारण सारे एग्जाम्स या परीक्षाएं भी online हो गई हैं। online exams या परीक्षा के लिए online question papers की आवश्यकता पड़ती है दोस्तों। तो दोस्तों, यहीं पर आपके लिए कमाई की एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। आप अपने घर बैठकर सिर्फ अपने मोबाइल फोन से ही online questions paper design करके US Dollars में बहुत अच्छी कमाई कर सकते हैं। आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए, मैं आपको इसी वीडियो में online question paper design करना सिखाऊंगा। अगर आप सिर्फ 10वीं पास हैं और आपने आज से पहले ये काम कभी भी नहीं किया है तो भी आप online question paper design करना सीख जाएंगे अगर आप ये वीडियो अंत तक देख लेंगे। बहुत ही ज्यादा आसान है, आपको एक नया स्किल, कौशल या हुनर सीखने को भी मिलेगा और आप बहुत अच्छी US Dollars में पार्ट टाइम कमाई करना भी सीख जाएंगे। देखिए दोस्तों, काम ऐसे करना है। गूगल का ही एक बहुत बढ़िया टूल है या आप उसको साइट भी कह सकते हैं, जिसका नाम है Google Maps.
जी हां, Google Maps. इस दुनिया में 200 से ज्यादा देश हैं, हर देश में हजारों एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं और ये सभी आजकल online पढ़ा रहे हैं और online ही एग्जाम्स या परीक्षाएं भी ले रहे हैं। Google Maps का इस्तेमाल करके आप दुनिया के किसी भी मुल्क या शहर के एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को कांटेक्ट कर सकते हैं। आप उन्हें ये ऑफर कर सकते हैं कि आप उनके लिए online question paper design करके दे सकते हैं और इस तरह से online question paper design करने का काम पकड़ सकते हैं। मैं आपको इसी वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा कि काम कैसे पकड़ना है आपकी आंखों के सामने। आप भी ये काम आसानी से कर पाएंगे। उसके बाद गूगल कंपनी की ही एक और 100% जेन्युइन और free साइट है, उसका नाम है Google Forms. जी हां, Google Forms. आप इस साइट को अपने मोबाइल फोन में ही इस्तेमाल करके वर्ल्ड क्लास प्रोफेशनल लेवल का एक online question paper design कर सकते हैं। कैसे डिजाइन कर सकते हैं, आपने तो आज तक कभी किया ही नहीं है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसी वीडियो में सब कुछ सिखाऊंगा। जब ये वीडियो खत्म होगा आप एक online question paper design करना सीख चुके होंगे और आप ये सब कर पाएंगे बिना एक पैसे की भी Investment किए। अपने नए पुराने मोबाइल फोन से ही आप एक नया स्किल तो सीखेंगे ही और साथ ही में एक बिल्कुल नए तरीके से पार्ट टाइम कमाई करना भी सीख जाएंगे। तो चलिए अब मैं आपको अपने laptop और मोबाइल पर लेकर चलता हूं और दिखाता हूं और सिखाता हूं। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे laptop का स्क्रीन। अभी मैं आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर भी ले जाकर दिखाऊंगा, आप चिंता मत कीजिए। सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूं कि हम online question paper design करने का बिजनेस या काम पकड़ेंगे कहां से, हमें कौन ये काम देगा। तो अब मैं अपना ब्राउजर खोल लेता हूं। तो फ्रेंड्स, ये है मेरा क्रोम ब्राउजर, ठीक है। यहां सबसे ऊपर देखिए, यहां जाएंगे, यहां क्लिक करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है Google Maps. गौर से देखिएगा, मैप्स लिखा हुआ है दोस्तों, ठीक है। इसे हम यहां पर सर्च बार में टाइप भी कर सकते हैं Google Maps, यहां से भी खोल सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहां से खोल लेता हूं मैप्स। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूं कि किस तरह से Google Maps के जरिए बहुत आराम से आप online question paper design करने का काम पकड़ सकते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, Google Maps के जरिए हम पूरी दुनिया के किसी भी देश या शहर के इंस्टीट्यूट्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उनकी पूरी डिटेल्स निकाल सकते हैं, उनको हम ये ऑफर कर सकते हैं कि हम आपके लिए online question paper design करके दे देंगे और उसके लिए हम इतने US Dollars चार्ज करेंगे। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूं कितना आसान है online question paper design करने का काम पकड़ना, ठीक है, और वो भी Google Maps जैसी एक बहुत ही अच्छी और जेन्युइन साइट के जरिए। सबसे ऊपर देखेंगे दोस्तों जहां लिखा हुआ है सर्च Google Maps, ठीक है, यहां मैं टाइप करता हूं educational institutes in London UK. मैं आपकी जानकारी के लिए दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सिर्फ लंदन तक ही टाइप करते हैं, यूके नहीं लिखते हैं, तो आपको यूके की बजाय हो सकता है भारत या किसी और देश के इंस्टीट्यूट्स की लिस्ट दिख जाए। ये हम पहले से रिसर्च करके रख चुके हैं, ठीक है। तो ये जो कीवर्ड्स आपने डालने हैं Google Maps सर्च बार में, वो इस तरह से डालिएगा कि जिस भी कंट्री में आपको एजुकेशनल इंस्टीट्यूट सर्च करने हैं वहां की किसी सिटी का नाम डाल दीजिए और देश का नाम डाल दीजिए, ठीक है। उसके बाद हमने एंटर कर दिया तो ये आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर 20 रिजल्ट एक पेज में दिखा रहा है, ठीक है। और ये बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं सिर्फ लंदन के अंदर और सिर्फ यूके के अंदर। यूके में लंदन जैसी उससे छोटी या बड़ी दर्जनों सिटीज़ हैं या शहर हैं, ठीक है। और इसी तरह से हम बाकी देशों को भी सर्च कर सकते हैं, वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा। अब मैं आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर लेकर चलता हूं और दिखाता हूं कि किस तरह से online question paper design करवाने वाले इंस्टीट्यूट्स को हम अपने मोबाइल फ़ोन से भी कैसे ढूंढ सकते हैं। आप चिंता मत कीजिए, मैं अभी आपको ये भी दिखाऊंगा कि हमें यहाँ पर काम कैसे पकड़ना है दोस्तों, हमें यहाँ से ईमेल आईडी कहाँ से मिलेंगे, उनको हमने क्या ईमेल भेजनी है, उस ईमेल की लैंग्वेज भी मैं आपको बनाकर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर ले जाकर दिखाता हूं कि आप ये सारा काम अपने मोबाइल फ़ोन से भी आराम से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब मेरा मोबाइल फ़ोन आपके सामने है, आप देख सकते हैं यहाँ पर Google Maps का एक आइकन आपको दिख रहा है। ये Google Maps हर मोबाइल फ़ोन में ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट होता ही है दोस्तों, ठीक है। अब मैं इसको क्लिक करके खोल लेता हूं, ठीक है। और यहां पर जहां ऊपर सर्च बार है गूगल मैप की, मैं यहां टाइप कर देता हूं educational institutes in London UK. अब आप देख सकते हैं दोस्तों, लंदन में जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं जो रेपुटेड हैं, जिन्होंने अपनी लिस्टिंग Google Maps पर कर रखी है, वो आपको यहाँ दिखाई देते हैं, ठीक है। मैं आपको सिर्फ ये दिखाना चाहता था कि ये सारा काम मोबाइल फ़ोन से ज़्यादा अच्छी तरह से होता है। आप इस चीज़ की चिंता मत कीजिए कि आपके पास laptop नहीं है, आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही सारा काम कर सकते हैं। अब मैं आपको अपने laptop पर वापस लेकर चलूँगा और आपको दिखाऊंगा कि इनमें जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं, यहाँ से आप यहाँ से आप online question paper design करने का काम आखिर पकड़ेंगे कैसे, क्योंकि आपने पहले किया नहीं है, ठीक है। वो मैं अब आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा।
तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको अपने laptop पर वापस लेकर आ चुका हूं। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि आपने यहां से काम कैसे पकड़ना है दोस्तों, ठीक है। अब मैं आपको सबसे पहले तो ये दिखा दूं कि अगर हमने सिर्फ लंदन यूके डाला तो यहां पर देखिए कितने सारे इंस्टीट्यूट्स दिखाई दे रहे हैं। पूरी दुनिया में लाखों इंस्टीट्यूट्स हैं दोस्तों, और यहां पर ये लिस्ट देखिए सिर्फ एक शहर की है जो बढ़ती चली जा रही है, ठीक है। अब हम ऊपर जाएंगे। अब देखिए दोस्तों, यहां पर ये एक इंस्टीट्यूट दिख रहा है, पियर्सन कॉलेज लंदन, ठीक है। इनकी ये वेबसाइट है, ठीक है। इनका ये मोबाइल नंबर भी है, हो सकता है इस पे व्हाट्सएप भी हो। व्हाट्सएप आप पूरी दुनिया में फ्री ऑफ कॉस्ट कहीं पर भी कर सकते हैं। आप ये नंबर अपने मोबाइल फ़ोन में देख सकते हैं कि शायद व्हाट्सएप पर चलता हो, ठीक है। अब उनको आपने मैसेज क्या करना है वो मैं आपको डिटेल्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख चुका हूं, जिसे आप ईमेल से या व्हाट्सएप से इन इंस्टीट्यूट्स को भेज सकते हैं। वो एक जनरल सी लैंग्वेज है, आप उसमें चाहें तो कुछ बदलाव भी कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अभी मैं आपको ये दिखाता हूं कि आपको ईमेल कैसे मिलेगा इस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट का, ठीक है। और इसी तरह से आपको सबके मिल जाएंगे। मैं एक का आपको ढूंढ के दिखाता हूं। अब इनकी देखिए ये वेबसाइट का आइकन बना हुआ, यहां क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब आप देखेंगे दोस्तों इस इंस्टीट्यूट की ईमेल आईडी हमें सबसे ऊपर यहां दिख रही है, इनका कॉन्टैक्ट नंबर भी यहां दिख रहा है, आप देख सकते हैं। शायद ये मोबाइल नंबर हो और आप चेक करें शायद व्हाट्सएप नंबर हो, ठीक है, नहीं तो ईमेल तो है ही। ये आपको किसी भी इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पर ऊपर मिल सकती है या कॉन्टैक्ट अस में मिल सकती है। सबसे नीचे जनरली ये कॉन्टैक्ट डिटेल्स होती हैं दोस्तों, देखिए यहाँ नीचे तो है ही है। हर एक वेबसाइट में 90% ईमेल आईडीज आपको सबसे नीचे मिलती हैं, यहाँ पर साइट के ऊपर ही लिखी हुई हो सकती हैं या हो सकता है कहीं लिखा हो कॉन्टैक्ट अस, वहां आप क्लिक करेंगे तो वहां उनकी सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको मिलेंगी, ठीक है। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि ईमेल करनी कैसे है और क्या ईमेल भेजनी है। अब देखिए मैंने ये ईमेल आईडी यहां से कॉपी कर लिया। अब मैं यहां से अपना एक जीमेल अकाउंट खोल लेता हूं, ठीक है। अब मैं यहां कंपोज पे गया, सबसे ऊपर मैंने ये ईमेल आईडी यहां पर पेस्ट कर दी, ठीक है। देखिए सब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अब देखिए फ्रेंड्स, जिन इंस्टीट्यूट से आप online question paper design करने का काम पकड़ने का प्लान कर रहे हैं, बहुत बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं, यहाँ पर रोज सैकड़ों ईमेल्स तो आती ही होंगी, तो सब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप सब्जेक्ट में क्या लिखेंगे, ठीक है। वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए मैंने लिख दिया an important message about online question papers design, ठीक है। अब यहां पर जो ईमेल है, मैंने आपको जैसे पहले भी बताया एक दो बार कि जो ईमेल आपको इन इंस्टीट्यूट्स को भेजनी है काम पकड़ने के लिए, उसकी एक जनरल सी लैंग्वेज या उसका एक सिंपल सा फॉर्मेट मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है। अब मैं यहां पर उस फॉर्मेट को कॉपी कर देता हूं। अब देखिए ये वो ईमेल की लैंग्वेज है, मैं यहां से इसको कॉपी कर लेता हूं और यहां मैंने पेस्ट कर दिया।
तो देखिए ये लैंग्वेज मैंने बनाई हुई है, हाई क्लाइंट्स नेम, ठीक है, यानी कि आप जिस भी इंस्टीट्यूट को ये ईमेल करेंगे यहाँ उसका नाम चेंज कर दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अभी मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। हम देखिए ये ईमेल कर रहे थे पियर्सन कॉलेज लंदन को, ठीक है, तो यहाँ पर लिख देंगे पियर्सन कॉलेज लंदन, ये जो भी इंस्टीट्यूट का नाम है, और बाकी ये आप अपना नाम डाल देंगे योर नेम। ये मैंने लैंग्वेज इस तरह से एक सिंपल सी बनाकर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया दोस्तों, ताकि आपको ये लिखनी ना पड़े, ठीक है। आप चाहें तो इसमें कुछ बदलाव ज़रूर कर लीजिए, लेकिन ये एक जनरल लैंग्वेज है, आप ऐसा ईमेल क्लाइंट्स को भेज सकते हैं, ठीक है। और उसके नीचे आपने यहाँ पर अपना नेम डाल देना है, अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह डाल देनी है, अपना ईमेल आईडी डाल देना है, अपना व्हाट्सएप नंबर डाल देना है। और यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है दोस्तों ईमेल के अंदर ही, I am also attaching some samples of my online question papers. तो वो जो online question papers के डिजाइन्स हैं वो मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा, आप चिंता मत कीजिए। आप अपने laptop या मोबाइल फोन से ही online question papers design कर पाएंगे सिर्फ चंद मिनटों के अंदर दोस्तों, ठीक है। तो वही डिजाइन्स यहाँ पर आप ईमेल के साथ अटैच कर दीजिएगा, ताकि जो क्लाइंट है, जो आपको काम देने वाला है, आपको वो काफ़ी अच्छी खासी रकम देगा इस काम के लिए, वो कुछ आपके पुराने डिजाइन किए हुए क्वेश्चन पेपर्स भी देख सके, ताकि उसको तसल्ली हो और वो आपको काम दे। काम लेने का तो यही तरीका होता है दोस्तों कि कुछ पिछला काम उसको दिखाना ही होता है, ठीक है। तो उससे आपको काम मिलने के चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे, ठीक है। इस तरह की ईमेल आप काफ़ी इंस्टीट्यूट्स को कर सकते हैं। इसमें मैं एक चीज़ आपको और बताऊं दोस्तों, आजकल जीमेल की यह पॉलिसी है, अगर आप एक ही तरह की ईमेल बहुत ज़्यादा लोगों को कर देते हैं तो वो स्पैमिंग में आ जाती है और आपकी ईमेल क्लाइंट के इनबॉक्स में ना जाकर देखिए वो स्पैम में चली जाती है। स्पैम में जनरली बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स के स्टाफ या एम्प्लॉइज जाकर ईमेल नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब ट्रिक क्या है कि आपकी सारी की सारी ईमेल्स ज़्यादा से ज़्यादा क्लाइंट्स के इनबॉक्स के अंदर ही पहुंचे, ठीक है। तो आपने क्या करना है, ये जो सबसे ऊपर आप देख सकते हैं जो सब्जेक्ट है, यहां पर आप एक फुल स्टॉप लगा दीजिए, ठीक है। और अगली ईमेल में इस फुल स्टॉप को हटा दीजिए और इसकी जगह एक कॉमा लगा दीजिए, ठीक है। और तीसरी ईमेल में जहां पर यहाँ अगर आप देख सकते हैं एक फुल स्टॉप है तो दो कर दीजिए। इससे ये होगा कि आपकी सारी की सारी ईमेल एक जैसी नहीं दिखेगी। गूगल का जो सॉफ्टवेयर है वो इसको स्पैम आइडेंटिफाई शायद ना कर सके, क्योंकि थोड़े बहुत चेंजेस आपने कर दिए हैं और आपकी जो ईमेल है वो क्लाइंट के इनबॉक्स में ही पहुंचेगी, ठीक है दोस्तों। आजकल अगर आप ईमेल से ही ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिकेशन करते हैं तो ये जो ट्रिक छोटी सी मैंने आपको बताई बड़े काम आ सकती है, ना सिर्फ इस काम के लिए बल्कि किसी भी काम के लिए। आपने 200, 300, 500 लोगों को ईमेल किया, अगर वो किसी के इनबॉक्स में पहुंचा ही नहीं, वो सब का सब स्पैम में पहुंच गया, तो आपका ईमेल तो किसी ने पढ़ा ही नहीं, तो आपको काम किसने देना है, आपसे कोई कॉन्टैक्ट ही नहीं करेगा। आपको ये लगेगा कि यार इस काम में तो कुछ बेनिफिट ही नहीं है।
जबकि हुआ ये होगा कि आपकी जो ईमेल है जिसमें आपने काम पकड़ने के लिए मेहनत करके क्लाइंट्स को एक ऑफर भेजा, वो उन तक पहुंचा ही नहीं दोस्तों। उसके बाद आपने इस मेल को सेंड कर देना है दोस्तों, ठीक है। तो ये हो गया मेल भेजने का एक तरीका जिससे आपकी मेल क्लाइंट तक कम से कम पहुंचेगी। अब मैं आपको दोबारा से Google Maps के ऊपर लेकर चलता हूं। अब देखिए दोस्तों, अभी मैंने आपको दिखाया था educational institutes in London, United Kingdom. Suppose अब मैं यहां से चेंज कर दूं और यहां पर डाल दूं कैम्ब्रिज। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहां पे यूके जरूर डालना है अगर आपने सिर्फ सिटी का नाम डाला है, ठीक है, क्योंकि Google Maps सबसे पहले कंट्री आइडेंटिफाई करता है, उसके बाद सिटी आइडेंटिफाई करता है। अगर आप सिर्फ कैम्ब्रिज डालते हैं तो हो सकता है भारत के ही कुछ इंस्टीट्यूट्स आपको दिख जाएं दोस्तों। ये हम पहले एक्सपेरिमेंट करके देख चुके हैं, ठीक है। अब मैं यहां पर भी चेक करके देख लेता हूं, एंटर कर दिया। अब आप देख सकते हैं दोस्तों कि इंग्लैंड में कैम्ब्रिज में जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी लिस्ट आपको यहां दिखती है। इसी तरह से मैं इसको बदल कर न्यूयॉर्क भी कर सकता हूं दोस्तों। न्यूयॉर्क के बाद यूएसए जरूर लिखना है दोस्तों, सिर्फ न्यूयॉर्क लिखेंगे तो रिजल्ट्स आपको नहीं दिखेंगे। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, ये सब न्यूयॉर्क यूएसए की यूनिवर्सिटीज की लिस्ट आ गई दोस्तों, ठीक है। इसको हम आगे भी देख सकते हैं, बहुत सारे हैं। इसी तरह से आप ऊपर कुछ भी बदल दीजिए। यहां पर हमने चेंज कर दिया पेरिस, आगे लिख दिया फ्रांस, ठीक है। तो ये फ्रांस के अंदर सिर्फ और सिर्फ पेरिस शहर के इंस्टीट्यूट्स की लिस्ट आ गई। अब फ्रांस में ही पेरिस जैसे बहुत सारे शहर हैं दोस्तों। आप गूगल सर्च करके फ्रांस के जितने भी शहर हैं छोटे बड़े, उनकी लिस्ट निकालकर यहाँ पर गूगल मैप में डालकर उनकी वेबसाइट्स पे जाके उनके ईमेल आईडी निकालकर या उनके व्हाट्सएप नंबर वगैरह लेकर उनको ईमेल कर सकते हैं, उनको मैसेज कर सकते हैं दोस्तों। ईमेल कैसे करनी है मैंने अभी आपको दिखा दिया है। अगर क्लाइंट इंटरेस्टेड होता है आपकी ईमेल पढ़ने के बाद, तो आपने जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स दी हुई हैं दोस्तों, उन कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर वो आपसे कॉन्टैक्ट करेगा, रेट निगोशिएट करेगा। तो फ्रेंड्स, आप में से काफी लोगों के दिमाग में ये आ रहा होगा कि हम एक online question paper design करने का आप कितना पैसा मांग सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आप 100 यूएस डॉलर से लेकर 500 US Dollars तक एक online question paper design करने का मांग सकते हैं। एक इंस्टीट्यूट सिर्फ एक question paper design नहीं करवाएगा, वहां पर बहुत सारे सब्जेक्ट्स पर पढ़ाया जाता है और हो सकता है वहां पर दर्जनों online question papers आपसे डिजाइन करवाए जाएं। जैसा कि मैं आपसे पहले भी कह चुका हूं, क्वेश्चन पेपर्स में जो क्वेश्चंस पूछे जाने हैं वो तो आपको इंस्टीट्यूट्स ही देंगे, आपको तो सिर्फ उनकी डिजाइनिंग करनी है। वो मैं अभी दो मिनट में आपको करके दिखाऊंगा, आपके laptop और मोबाइल दोनों पर हो जाएगा और आपकी जेब से कोई पैसा खर्च नहीं होता है और ना ही आपको कोई खास टूल या कोई सॉफ्टवेयर खरीदना पड़ता है। आपकी जेब से एक पैसा भी खर्च नहीं होगा। मैं इसी वीडियो में आपको ना सिर्फ दिखाऊंगा बल्कि करना सिखाऊंगा भी दोस्तों, ठीक है। आप मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। तो इस तरह से दोस्तों आप online question paper design करवाने वाले इंस्टीट्यूट्स की पूरी लिस्ट ढूंढ सकते हैं आप इसी तरह से भारत के इंस्टीट्यूट की लिस्ट भी ढूंढ सकते हैं दोस्तों। यहाँ अगर आप टाइप करते हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स इन इंडिया या दिल्ली या पटना या बेंगलोर और आगे इंडिया लिख देते हैं तो उनकी लिस्ट भी यहाँ आपको दिखेगी, आप उनसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो आपने देख लिया कि Google Maps से हम online question paper design करने का काम कैसे पकड़ेंगे, ठीक है। अब मैं आपको गूगल के ही एक टूल के जरिए ये सिखाऊंगा कि कैसे आप online question paper design करना भी सीख जाएंगे। यानी आज हम सारा काम गूगल के ऊपर ही करेंगे और उसी से कमाई करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और वो जो टूल है उसका नाम है दोस्तों Google Forms. जी हाँ, Google Forms. मैंने Google Forms टूल का भी एक लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए ये आपके स्क्रीन पर खुल जाएगा। ये ऐसे ही आपके मोबाइल पर भी खुलेगा दोस्तों। अब मैं आपको फ्रेंड्स अपने मोबाइल फोन पर भी Google Forms का यही टूल खोलकर दिखा देता हूं। मेरा मोबाइल फोन अब आपकी आंखों के सामने है, ठीक है। अब ये गूगल फॉर्म का लिंक मैंने क्लिक किया, देखिए ये खुल गया मेरे मोबाइल फोन पर। अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे ऊपर राइट हैंड में टॉप पर जहां तीन डॉट्स लगे हैं मैंने क्लिक कर दिया, ये एक विंडो खुल गई। इसमें नीचे से जो थर्ड कैटेगरी है वो है डेस्कटॉप साइट, मैंने यहाँ क्लिक कर दिया दोस्तों। अब आप देखेंगे गूगल फॉर्म का ये वही फॉर्मेट में टूल मेरे मोबाइल फ़ोन पर खुल चुका है जो मेरे laptop पर अभी आधे मिनट पहले आपने देखा था। कोई फर्क नहीं है दोस्तों, ठीक है। मैं आपको अपने laptop पर इसलिए दिखाता हूं क्योंकि laptop पर स्क्रीन बड़ा है, मेरे लिए आपको समझाने में आसानी रहती है और आपको देखकर समझने में आसानी रहती है, ठीक है। तो आप अपने मोबाइल फ़ोन पर भी ये काम कर सकते हैं। जहां जहां पर मुझे लगेगा कि ये काम मोबाइल फ़ोन पर अलग तरह से होगा तो मैं आपको इसी वीडियो में दोबारा अपने मोबाइल फ़ोन पर ले जाकर भी वो पर्टिकुलर प्रोसेस दिखाऊंगा और सिखाऊंगा जो laptop पर पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है। आप चिंता मत कीजिएगा, मैं एक भी स्टेप छोड़ता नहीं हूं, मेरा वीडियो इसीलिए लंबा हो जाता है, लेकिन मैं आपको हर चीज दिखाता हूं बिना कुछ भी एडिट किए। अब मैं दोबारा से आपको अपने laptop पर ले आया हूं दोस्तों। अब देखेंगे फ्रेंड्स, जहां लिखा हुआ है पर्सनल, नीचे लिखा हुआ है गो टू Google Forms, यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए जहां लिखा हुआ है स्टार्ट अ न्यू फॉर्म, जहां पर यह प्लस का साइन है, यहां क्लिक कर देंगे। तो अब फ्रेंड्स यहां मैं आपको दिखाऊंगा online question paper design कैसे करते हैं। बहुत आसान है, free है, गूगल का टूल है, इससे बढ़िया जेन्युइन कुछ नहीं हो सकता दोस्तों, ठीक है। अब मैं आपको करके दिखाता हूं, आप भी ऐसे ही कर पाएंगे। अब सबसे पहले दोस्तों हम अपने online question paper का थीम बदलेंगे, ठीक है। अब वो थीम कैसे बदलते हैं मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए आप देख सकते हैं, यहां जाएंगे जहां लिखा हुआ है कस्टमाइज थीम, यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए जहां लिखा हुआ है हेडर, वहां पर लिखा हुआ है चूज एन इमेज, यहां क्लिक कर देंगे। अब आप देखेंगे सबसे ऊपर है वर्क एंड स्कूल, यानी कि यहां पर एजुकेशन से रिलेटेड या काम से रिलेटेड ज्यादातर थीम्स हैं।
online question paper को इंटरेस्टिंग बनाना ज़रूरी होता है दोस्तों, ताकि जो भी व्यक्ति या जो भी स्टूडेंट उस online question paper को सॉल्व करने जा रहा है उसको अच्छा लगे, उसे भाए, ठीक है। बोरिंग सा online question paper उतना अच्छा नहीं लगेगा। क्लाइंट को अगर आप बहुत ही interesting, vibrant, colourful online question paper design करके देंगे तो वो इसको अप्रिशिएट करेगा और हर बार काम आप ही से करवाएगा। आपने अगर दो चार पाँच दस इंस्टीट्यूट पकड़ लिए, उनसे रेगुलर आपको online question paper design करने का काम मिलने लग गया तो दोस्तों आप घर बैठ के बहुत अच्छी खासी यूएस डॉलर में कमाई करने लग जाएंगे, ठीक है। तो हमें डिजाइन बहुत अच्छा बनाकर देना है क्लाइंट को। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारे क्वेश्चन पेपर का हेडर है, यानी जो सबसे ऊपर दिखेगा, ठीक है, वो हम यहाँ से चूज कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये कुछ मुझे हेडर अच्छा लग रहा है जिसमें ये देख सकते हैं आप, इसके अंदर ये लैब के कुछ इंस्ट्रूमेंट्स आपको दिख रहे हैं, ठीक है। मैंने ये ले लिया और इसको इंसर्ट पे क्लिक कर दिया। अब देखिए जहां लिखा हुआ था अनटाइटल्ड फॉर्म, यहां पर ये हेडर आ गया। अब ये देखिए इंटरेस्टिंग लगने लग गया, ठीक है, फाइन। और ये एक सेकंड में हुआ दोस्तों। अब ये हेडर का काम पूरा हो गया। उसके नीचे आप देखिए लिखा हुआ है थीम कलर। अभी देखिए जो थीम है इसकी ये रेड है, आप देख सकते हैं रेड थीम है, इसको हम बदल सकते हैं। लेट से मैं इसको ग्रीन कर सकता हूं, देखिए ग्रीन हो गया, ठीक है। अब मैं यहाँ से कलर ऐड भी कर सकता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर कुछ भी चेंज कर सकता हूँ दोस्तों, ठीक है। आप देख सकते हैं, ये आप भी कर सकते हैं। ये जो डिजाइनिंग है दोस्तों, अगर ये इंटरेस्टिंग है, सुंदर है, तो क्लाइंट इसको पसंद करेगा दोस्तों, ठीक है। तो आप देखेंगे ये ब्लू हो गया दोस्तों। तो इस तरह से आप इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अभी फिलहाल मैंने इसको ब्लू थीम पे रख लिया है। अब उसके नीचे है बैकग्राउंड कलर। अब देखिए जो बैकग्राउंड कलर है दोस्तों यहाँ पर वो ये है, ये जो आपको दिख रहा है ये बैकग्राउंड कलर है इस online question paper का, ठीक है। अब यहां से हम इसको चेंज कर सकते हैं। देखिए ये चेंज हो गया, ये लाइट हो गया, ठीक है, फाइन। इसको लाइट ही रखते हैं दोस्तों। अब आप और नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है फॉन्ट स्टाइल, यानी कि ये जो online question paper है इसमें जो फॉन्ट है आप देख सकते हैं, इनका जो स्टाइल है हम यहाँ से चूज कर सकते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पर चार अलग-अलग स्टाइल्स हैं, क्योंकि ये एक सीरियस online question paper है तो यहाँ पर जो स्टाइल है फॉन्ट के वो बहुत ज्यादा नहीं है, आप समझ सकते हैं। लेट से मैंने फॉर्मल रख लिया तो ये फॉर्मल आ गया, ठीक है। अब बेसिक तो वो था ही हमारा सबसे पहले वाला, मुझे बेसिक ही ठीक लग रहा है। आप चाहें तो कोई और भी रख सकते हैं, प्लेफुल भी रख सकते हैं। लेट से अगर आप online question paper छोटी क्लासेस के स्टूडेंट्स के लिए बना रहे हैं तो ये प्लेफुल रख सकते हैं दोस्तों, ये मैं आपको सजेस्ट करूंगा। अदरवाइज आप बेसिक रख लीजिए, ठीक है। तो मैंने बेसिक इसको चूज कर लिया। तो फ्रेंड्स हमारे online question paper का जो एक बेसिक थीम था वो डिजाइन हो गया। अब हम इसको यहां से बंद कर देंगे ऊपर से, ठीक है। थीम हमारी बन गई दोस्तों। अब हम एक्चुअल question paper design करना शुरू करते हैं। हमें फ्रेंड्स अब कुछ सेटिंग्स करनी है, ठीक है। सबसे पहले वो कैसे करनी है मैं आपको दिखाता हूं। सबसे ऊपर जाएंगे, जहां ये सेटिंग का बटन है, यहां क्लिक कर देंगे। अब आप देखेंगे दोस्तों यहां पर सबसे ऊपर लिखा है कलेक्ट ईमेल एड्रेसेस। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि आप एक online question paper design करने जा रहे हैं, ठीक है। तो सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से एक स्टूडेंट सिर्फ एक बार ही एक क्वेश्चन पेपर का आंसर दे सके, उसके लिए ये सिलेक्ट करना बहुत जरूरी है। कलेक्ट ईमेल एड्रेसेस, आप ज्यादा मत सोचिए, कंफ्यूज मत होइए। टेक्निकली अगर मैं आपको एक्सप्लेन करने लग जाऊंगा आप कंफ्यूज हो जाएंगे। आपने बस सिर्फ इसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद नीचे देखिए जहां लिखा हुआ है रिस्पोंडेंट्स कैन, रिस्पोंडेंट्स का मतलब होता है स्टूडेंट्स या जो लोग क्वेश्चन पेपर हल करेंगे या आंसर करेंगे, ठीक है। और उसमें यहां जो लिखा हुआ है नीचे see summary charts and text responses, इसको क्लिक कर देना दोस्तों, ठीक है, फाइन। उसके बाद अगला है प्रेजेंटेशन। अब देखिए सबसे ऊपर लिखा है शो प्रोग्रेस बार, यहां क्लिक कर देंगे। देखिए जहां लिखा हुआ है शफल क्वेश्चन ऑर्डर, इसको आपने क्लिक नहीं करना है दोस्तों, ठीक है। अब ऐसा क्यों नहीं करना है मैं आपको एक्सप्लेन तो कर सकता हूं, आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। मैं जितना सिंपल हो सके उतना रखना चाह रहा हूं दोस्तों, ओके। उसके बाद देखिए लिखा हुआ है क्विजेस, ठीक है, मैं यहां क्लिक करूंगा। अब देखिए जहां लिखा हुआ है मेक दिस अ क्विज, इसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद देखिए जहां नीचे लिखा हुआ है लेटर आफ्टर मैनुअल रिव्यू, इसको यहां सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। बस इतनी ये सेटिंग्स हैं, आप इनको फॉलो करते जाइएगा। और उसके बाद जहां ये सेव बटन है ये हमने सेव कर देना है। तो ये हमारी सेटिंग्स सेव हो गई दोस्तों। ज्यादातर online question papers के जो आप डिजाइन करेंगे किसी भी क्लाइंट के लिए, ये सेटिंग्स सब जगह चलेंगी, ठीक है दोस्तों। ये एक बार आपको हर क्लाइंट के लिए कर देना है बस। अब देखिए फ्रेंड्स, सबसे ऊपर हम लिखेंगे कि ये जो online question paper है ये है किस चीज के लिए, किस सब्जेक्ट के लिए, किस टॉपिक के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले तो यही होता है दोस्तों, है ना। तो यहां हम वो लिख देंगे। ये इंफॉर्मेशन आपको क्लाइंट देगा दोस्तों, ठीक है। ये सारी डिटेल्स आपको क्लाइंट देगा, आपने सिर्फ कॉपी पेस्ट कर देना है। आपका काम सिर्फ डिजाइनिंग का है दोस्तों। अपने दिमाग से ये निकाल दीजिए कि आपको क्वेश्चन पेपर्स डिसाइड करने हैं, उनके शब्द आपने चुनने हैं, ऐसा कुछ नहीं है। वो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको देंगे। आपको सिर्फ और सिर्फ एक कॉमा और फुल स्टॉप भी लगाए बिना सिर्फ कॉपी पेस्ट करते चले जाना है। आपका काम ये डिजाइनिंग का है, सुंदर सा बना के दे देना है, ठीक है दोस्तों। बहुत ही आसान है। अब ये जो क्वेश्चन पेपर का सबसे ऊपर टाइटल है मैं यहां पर डाल देता हूं टॉपिक। तो मैंने देखिए टाइटल डाल दिया जनरल नॉलेज, कि हम फिलहाल एक online question paper design कर रहे हैं जनरल नॉलेज चेक करने के लिए स्टूडेंट्स की, ठीक है दोस्तों। अब देखिए जहां लिखा हुआ है फॉर्म डिस्क्रिप्शन, यहां हम लिख देंगे फिल ऑल डिटेल्स करेक्टली, ठीक है। ये इंफॉर्मेशन भी आपको क्लाइंट ही देगा दोस्तों, ओके, बहुत आसान है। अब आप उसके नीचे देख सकते हैं दोस्तों लिखा हुआ ईमेल एड्रेस, यानी कि जिस भी स्टूडेंट के पास ये online question paper जाएगा वो यहाँ अपना ईमेल एड्रेस डालेगा, ठीक है दोस्तों। ये जो ईमेल एड्रेस आपको दिख रहा है ये हमने थोड़ी देर पहले सेटिंग्स में जाके सेट किया था, ठीक है। ये हमने पहले से रिसर्च करके रखी हुई थी दोस्तों। अब हम नीचे आएंगे दोस्तों। अब देखिए जहां लिखा हुआ है अनटाइटल क्वेश्चन, अब देखिए यहां पर जो भी स्टूडेंट ये क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने वाला है वो अपना नाम लिखेगा सबसे ऊपर, ठीक है। तो हम यहां डालेंगे नेम और उसके बाद जहां नीचे आएंगे जहां ये रिक्वायर्ड लिखा है इसको ऑन कर देंगे, यानी ये जरूरी है, अपना नाम तो डालना ही होगा, ओके।
उसके बाद दोस्तों सबसे ऊपर देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है मल्टीपल चॉइस, यहाँ क्लिक करेंगे। सबसे ऊपर लिखा हुआ है शॉर्ट आंसर, यहाँ क्लिक कर देंगे। अब देखिए दोस्तों हमने online question paper का ये अभी छोटा सा हिस्सा बनाया है। अब ये देखने में कैसा लगता है, आप जब भी डिजाइन करेंगे online question paper तो आप जब चाहें देख सकते हैं कि वो देखने में कैसा लगेगा। यहाँ पर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है, लेकिन जो स्टूडेंट इसको करेगा, जिस क्लाइंट को आप ये भेजेंगे उसको देखने में कैसा लगेगा, वो देखने के लिए सबसे ऊपर आप देखेंगे ये आई, एक आंख का साइन दिख रहा है, यहाँ प्रीव्यू है, इस पर क्लिक करते हैं तो हमें ये दिख जाता है कि जो हमने online question paper design किया है वो देखने में कैसा लगता है। अब देखिए ये हमने ऊपर एक फोटो डाली थी, ये लिखा हुआ है जनरल नॉलेज क्वेश्चन पेपर का जो हेडिंग है। जो भी स्टूडेंट इस क्वेश्चन पेपर को करेगा यहाँ अपना ईमेल आईडी डालेगा, यहाँ पर देखिए नेम लिखा है और यहाँ पर वो अपना नाम डालेगा, ठीक है, और सबमिट करेगा। ठीक है दोस्तों, तो इतना हिस्सा हमने डिजाइन कर लिया। यहाँ पर ज्यादा समझ आ रहा है आपको, है ना। अब मैं आपको बंद करके दिखाता हूं, यहाँ पर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा था, लेकिन डिजाइन करने के बाद वो वैसा दिखेगा। ठीक है, अभी तो हमने डिजाइन करना शुरू ही किया, मैं आपको और डिजाइन करके दिखाता हूं। अब देखिए दोस्तों, हम इस क्वेश्चन पेपर में और अलग-अलग सेक्शंस ऐड करेंगे, उसके लिए ऊपर प्लस का साइन है दोस्तों। ठीक है, ये यहां से ऐड होते हैं, लिखा हुआ ना ऐड क्वेश्चन, यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए नीचे हम लिखेंगे यहां पर रोल नंबर, जो भी स्टूडेंट ये क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेगा उसका रोल नंबर। ठीक है, यहां से हम इसको रिक्वायर्ड पर कर देंगे क्लिक। अब आप देखेंगे दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहां लिखा हुआ है response validation has been added. देखिए दोस्तों कई बार हो सकता है कि ये लाइन लिखी हुई ना आए जब आप online question paper यहां पर डिजाइन करने के लिए बैठे, क्योंकि हमने ये 5-10 बार एक्सपेरिमेंट करके देखा था अपने ऑफिस में, तो कई बार ये नहीं आता है, लेकिन ये बहुत जरूरी है, इसके बिना काम आगे चलेगा नहीं, तो ये लाइन कैसे आएगी। ठीक है, ये अब मैं आपको दिखाता हूं। अब आप देखेंगे जहां ये नीचे 3 डॉट्स दिख रहे हैं, यहां क्लिक करेंगे तो अगर आपके फॉर्म में ये रिस्पॉन्स वैलिडेशन लिखा हुआ नहीं आ रहा है तो आप यहां से आकर इसको क्लिक कर देंगे तो वो आ जाएगा दोस्तों। ठीक है, अब दोस्तों मैं आपको ये दिखा रहा हूं कि यहां पर रोल नंबर का जो, अ, सेक्शन है, जो online question paper में हमने डिजाइन करके डालना है, वो कैसे होगा। देखिए फ्रेंड्स, हर क्लास में रोल नंबर की एक सीरीज होती है। कई बार वो एक नंबर से शुरू होकर 30 नंबर पर खत्म हो जाती है, या एक नंबर से शुरू होकर 50 नंबर पर खत्म हो जाती है। डिपेंड करता है कि एक क्लास में स्टूडेंट्स कितने हैं। ठीक है, तो वो उसी हिसाब से हमें यहाँ पर वो ऐड करना है। वो कैसे, अब मैं आपको दिखाता हूं। अब देखिए जहां ये लिखा हुआ है नंबर, इसको यहां पर ऐसे ही छोड़ देंगे। और अगर आपके यहां पर नंबर लिखा हुआ नहीं आता है आपके फॉर्म में, जब आप खोलेंगे यहां पर, तो देखिए ये जो एक ट्रायंगल बना हुआ है, यहां क्लिक करेंगे और यहां से आप नंबर ले सकते हैं दोस्तों। ठीक है, तो ये नंबर आ जाएगा। ओके, इस तरह से। उसके बाद देखिए लिखा हुआ है इज नंबर, यहां पर क्लिक करेंगे।
अब देखिए जहाँ लिखा हुआ है बिटवीन, ये मैंने क्लिक कर लिया। यहाँ पर हम अपना फर्स्ट नंबर डाल देंगे। लेट्स से एक क्लास में 58 स्टूडेंट हैं, यानी अट्ठावन, ठीक है। तो हमने यहाँ पर डाल दिया एक और दूसरा डाल दिया 58, यानी जो रोल नंबर कोई भी स्टूडेंट डालेगा वो एक से अट्ठावन के बीच में ही होगा दोस्तों, ठीक है। और अगर कोई भी स्टूडेंट एक या अट्ठावन के अलावा कोई नंबर डाल देता है, लेट्स से 60 डाल देता है या 100 डाल देता है, तो उसको एक मैसेज आएगा ऑनलाइन ही कि आपने गलत नंबर डाला है, ठीक है। और वो मैसेज क्या होगा वो हम यहाँ टाइप कर देंगे दोस्तों। अभी मैं टाइप कर देता हूं रॉन्ग नंबर, ठीक है। ओके दोस्तों, अब ये जो हमने सेटिंग की या डिजाइन किया, यहां कुछ समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन हम प्रीव्यू में जाके देख सकते हैं कि कितना सुंदर डिजाइन हुआ है दोस्तों Google Forms के ऊपर, बिल्कुल बहुत ही सुंदर। मैं आपको दिखाता हूं। अब देखिए मैं प्रीव्यू पे जाके क्लिक करूंगा। अब देखिए ये पहले का पोर्शन था, अब देखिए ये रोल नंबर है। अब मैं अगर यहां पर डाल देता हूं लेट से 90 और सबमिट करता हूं, तो देखिए लिखा हुआ आ रहा है रॉन्ग नंबर, क्योंकि हमने वहां पर लिखा था रॉन्ग नंबर, ठीक है। अगर मैं यहां पर ले लेता हूं फिफ्टी फोर और सबमिट कर देता हूं तो ये एक्सेप्ट हो जाता है, ठीक है, ये एक्सेप्ट हो गया, ठीक है दोस्तों। तो ये इस तरह से डिजाइन हो गया। यहां पर देखिए बिल्कुल क्लियर दिख रहा है, और जहां से हम अपना online question paper design कर रहे हैं वहां पर हम वापस चल के देखते हैं। अब आप देखेंगे दोस्तों यहां पर ये कुछ और दिख रहा था, ठीक है, क्योंकि ये डिजाइनिंग पार्ट है, ठीक है। यहां पर आपको ये कुछ समझ नहीं आ रहा होगा ज्यादातर कि क्या मतलब है, लेकिन जिस तरह से एक स्टूडेंट को दिखेगा या जब आप क्लाइंट को भेजेंगे उसको दिखेगा, वो बहुत सुंदर और साफ सुथरा दिखा आपको, ठीक है। अब दोस्तों हम अपने इस online question paper के अंदर क्वेश्चंस डालना शुरू करेंगे, जो एक्चुअली हमें क्लाइंट ही देगा दोस्तों। हमने अपनी तरफ से तो क्वेश्चन बनाने नहीं है डेफिनेटली, ठीक है। तो क्लाइंट क्वेश्चंस देगा, वो बस आपने एक के बाद एक डाल देने हैं। इवन वो सीक्वेंस भी देगा कि एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर। बहुत आसान है दोस्तों, ठीक है। अभी मैं यहां से आपको दिखाने के लिए अपनी तरफ से कुछ क्वेश्चंस बनाकर डिजाइन करके दिखा रहा हूं, ठीक है। अब आप दोस्तों हमने प्लस पे नहीं जाना है, ऐड क्वेश्चन पे हमने नीचे आना है। ये जहां आपको दो ये बार्स दिख रही हैं, यहां क्लिक करेंगे। अब देखिए ये सेकंड सेक्शन आ गया दोस्तों, सेक्शन टू, ठीक है। इस तरह से हम चाहें तो 20 सेक्शन या 100 सेक्शंस भी ऐड कर सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है। अब ये ऊपर वाला तो हो गया स्टूडेंट्स को अपनी इंफॉर्मेशन भरने के लिए, और यहां से अब हम क्वेश्चंस डालना शुरू करेंगे दोस्तों। अब देखिए यहां पर जो टाइटल हम डालेंगे, यहां हम डाल देते हैं question paper. जाहिर सी बात है ये इंफॉर्मेशन भी आपको क्लाइंट से ही मिलेगी, ठीक है। और यहां पर हम डिस्क्रिप्शन में कुछ भी लिख देते हैं। अब मैं यहां लिख देता हूं ऑल क्वेश्चंस कैरी टेन मार्क्स, ठीक है दोस्तों। ये इंफॉर्मेशन भी क्लाइंट ही देगा, ओके। और नीचे आ जाते हैं, ठीक है। अब दोस्तों हम यहां पर एक क्वेश्चन ऐड करेंगे। क्वेश्चन ऐड करने के लिए दोबारा से प्लस पर ही जाएंगे, ठीक है। ये तो हमने सेक्शन ऐड किया यहां जाकर, ठीक है। गौर से देखिएगा, लिखा हुआ है ऐड सेक्शन। अब क्वेश्चन ऐड करना है तो वो फिर वहीं से होगा जहां प्लस है। अब दोबारा जाएंगे वहां पे और यहां पर अब हम एक क्वेश्चन ऐड कर देंगे। इस तरह से हम 10, 20, 50, 100 जितने मर्जी क्वेश्चंस ऐड कर सकते हैं।
अलग अलग उनके फॉर्मेट्स हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। डिजाइन करने के फॉर्मेट्स अलग हैं दोस्तों, ठीक है। मैं अलग अलग फॉर्मेट डिजाइन करना आपको दिखाऊंगा क्वेश्चन का, ताकि जो इंस्टीट्यूट आपका क्लाइंट है उसको भी अच्छा लगे और जब वो अपने स्टूडेंट को आगे ईमेल करें तो वो भी अप्रिशिएट करें भी हम एक अच्छे इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं जो ऑनलाइन इतने बढ़िया online question paper design करके हमें भेजते हैं जो प्रोफेशनल लगते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ एक क्वेश्चन बना के डाल देता हूं, how many days are there in a leap year, ठीक है दोस्तों। एक क्वेश्चन है, ये मैंने वैसे ही अपने मन से बनाया सिर्फ आपको दिखाने के लिए। क्वेश्चन तो आपको क्लाइंट ने देना है, इंस्टीट्यूट ने देना है, जो आपसे काम करवाएगा और पैसे देगा। अब इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हम ऑप्शंस के अंदर लेंगे स्टूडेंट से, ठीक है। अब यहां पर मैं ऑप्शंस पे क्लिक कर दूंगा। अब मैं यहां पर टाइप करूंगा 356। अब देखिए जहां ऐड ऑप्शन लिखा है मैंने यहां क्लिक किया, यहां मैंने लिख दिया 365, ठीक है। उसके बाद दोबारा से मैं ऐड ऑप्शन पर जाऊंगा और यहां लिख दूंगा 366, फिर से ऐड ऑप्शन पे जाऊंगा, यहां लिख दूंगा 355, ठीक है। उसके बाद हम इसको रिक्वायर्ड कर देंगे। उसके बाद देखिए जो लिखा हुआ है आंसर की, ये बटन है, यहाँ क्लिक करूंगा। अब देखिए यहाँ पर हम सबसे यहाँ पर देखेंगे राइट हैंड में जहां लिखा हुआ है पॉइंट्स, यहाँ मार्क्स ऐड करेंगे। देखिए सबसे हमने ऊपर लिखा था कि सभी सवालों के जवाब ठीक देने से 10 मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर लिख देंगे 10, ठीक है। अब ये ऊपर नीचे हम कर सकते हैं यहाँ से। अब जो ऊपर वाला जो ट्राइंगल है यहाँ क्लिक करेंगे, इसको हमने 10 पर सेट कर दिया। अब हम यहां पर डिजाइनिंग के दौरान ही जो इस सवाल का ठीक आंसर है, यानी एक साल में कितने दिन होते हैं, उसको यहां पर अपनी तरफ से टिक भी कर देंगे। 366 एक लीप ईयर में 366 दिन होते हैं दोस्तों, 365 नहीं होते हैं। लीप ईयर अलग होता है नॉर्मल ईयर से, ठीक है। उसके बाद ये डन पर क्लिक कर देंगे। अब हम देखते हैं कि ये जो डिजाइन हमने किया है ये किसी स्टूडेंट को कैसा दिखेगा जब वो आकर इसको सॉल्व करेगा। वहीं जाएंगे जहां प्रीव्यू लिखा है, यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए नीचे आते हैं। अब देखिए ये डिटेल्स हमें भरनी पड़ेंगी तभी हमें ये अगले सेक्शन पर लेकर जाएगा। देखिए अब हम यहाँ पर आ गए। अब देखिए ये क्वेश्चन था, how many days are there in a leap year, ठीक है। और ये देखिए अलग अलग ऑप्शंस हैं इसमें, ठीक है। लेट से मैं इसमें से गलत ऑप्शन चूज कर लेता हूं 356, ठीक है, और सबमिट कर देता हूं। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ 10 पॉइंट्स मिलेंगे, है ना। अब मैं सबमिट करूंगा तो देखेंगे दोस्तों कि यहां पर जो रिस्पॉन्स है वो सबमिट हो गया है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स जो मैंने आंसर दिया था वो गलत था। अभी थोड़ी देर में आपको मैं दिखाऊंगा कि ये जो क्वेश्चन है इसके जब आंसर्स कहीं पे पहुंचेंगे इंस्टीट्यूट के पास या टीचर के पास तो वो कैसे पहुंचेंगे, ठीक है। तो वो भी आपको जानकारी होनी चाहिए, ओके। अभी मैं आपको बाकी का online question paper design करके दिखाता हूं। यहां से इसको बंद कर देंगे ऊपर से। अब देखिए यहां थे हम वापस आ गए, ठीक है। अब हम एक और क्वेश्चन ऐड करेंगे, ऊपर से प्लस पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहां पर हम टाइप करेंगे who is the first prime minister of India. अब देखिए फ्रेंड्स जैसे ही मैंने यहाँ पर क्वेश्चन डाला, Google Forms के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने इसका जवाब तो दे ही दिया है, ठीक है, लेकिन फिर भी जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए हमने एक इंटरेस्टिंग सा online question paper design करना है। वो कैसे होगा, वो अलग तरीके से होगा इस बार। पहले तरीका मैंने आपको ये दिखा दिया, अब यही तरीका मैं आपको दोबारा नहीं दिखाऊंगा। अब मैं आपको अलग तरीके से online क्वेश्चन को डिजाइन करना दिखाऊंगा ताकि जो स्टूडेंट है उसको अलग-अलग तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करने के ऑप्शंस मिलें, ताकि वो इंटरेस्टिंग लगे, उसको मजा आए, ठीक है। अब देखिए जहां आंसर की लिखा है यहाँ क्लिक कर देंगे। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर हम पॉइंट सेट कर देंगे, वही 10 पॉइंट। ये भी आपको इंस्टीट्यूट या आपका क्लाइंट ही बताएगा कि हर क्वेश्चन के कितने पॉइंट्स हैं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों देखिए नीचे जहां लिखा हुआ है डन, यहाँ क्लिक कर देंगे। अब देखिए जहां ऊपर लिखा हुआ है मल्टीपल चॉइसेस, गौर से देखिएगा, मैं यहाँ क्लिक कर रहा हूं और यहां पर जहां लिखा हुआ है चेक बॉक्सेस, ठीक है, मैं ये सिलेक्ट कर लूंगा। अब हम इस सवाल के, इस क्वेश्चन के चार ऑप्शंस स्टूडेंट को देंगे, उनमें से एक ठीक होगा, ठीक है दोस्तों। अब वो कैसे सेट होगा, वो अलग तरीके से सेट होगा, वो मैं आपको करके दिखाता हूं। देखिए जहां ऊपर ऑप्शन का बटन लिखा है यहां क्लिक करेंगे, यहां मैं लिख दूंगा लाल बहादुर शास्त्री, सेकंड ऑप्शन में मैं लिख दूंगा जवाहरलाल नेहरू, थर्ड ऑप्शन में लिख दूंगा अटल बिहारी वाजपेयी और लास्ट ऑप्शन में लिख दूंगा राजीव गांधी। अब देखिए जहां आंसर की का बटन है, ये हम क्लिक करके इसका करेक्ट आंसर भी इसी online question paper में ऐड कर देंगे। ये स्टूडेंट को नहीं दिखेगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसलिए हम डालेंगे ताकि जो इंस्टीट्यूट है, जो हमें पैसे देके online question paper design करवा रहा है, हम उसका काम कम कर रहे हैं। वो हमें जो 100 से 500 यूएस डॉलर दे रहा है एक question paper design करने का, वो इसीलिए दे रहा है क्योंकि ये जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स हमने पहले से ही डाल के रखे हुए हैं, ताकि जो भी स्टूडेंट यहाँ पर करेक्ट या इनकरेक्ट आंसर देंगे उसकी एक्सेल शीट हमारे क्लाइंट या इंस्टीट्यूट के पास पहुंच जाएगी। वो कैसे, अभी आपको मैं दिखाऊंगा दोस्तों, ठीक है। जैसे ही कोई भी स्टूडेंट पूरा क्वेश्चन पेपर फिलअप करके सबमिट करेगा, उसकी पूरी डिटेल्स जब इंस्टीट्यूट के पास पहुंचेंगी तो वहां पर पूरा लिखा होगा एक्सेल शीट में, किसी को मैनुअली चेक नहीं करना पड़ेगा इंस्टीट्यूट की तरफ से। उसमें लिखा होगा कि इस पर्सन ने कितने मार्क्स स्कोर किए हैं, कितने क्वेश्चंस के कितने करेक्ट या इनकरेक्ट आंसर्स दिए हुए हैं दोस्तों, ठीक है। तो online question paper जो हम डिजाइन कर रहे हैं, ना सिर्फ हम एक सुंदर सा online question paper design कर रहे हैं, हम वो उसको इस तरह से डिजाइन कर रहे हैं कि इंस्टीट्यूट को मैनुअली इन क्वेश्चंस पेपर्स को देखना ही नहीं पड़ेगा, उसको ये पता चल जाएगा अपनी एक्सेल शीट में कि कितने स्टूडेंट्स ने कितने मार्क्स स्कोर किए हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस चीज के पैसे हैं दोस्तों जो आपको मिलते हैं यूएस डॉलर में इंस्टीट्यूट्स की तरफ से, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी एडवांटेज है जो आप इंस्टीट्यूट्स को देते हैं। अब मैं आंसर की पे क्लिक कर दूंगा। जो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों, मैं वो यहाँ पर सिलेक्ट कर लूंगा, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। अगर कोई इंस्टीट्यूट आपको ऐसा सवाल देता है जिसके करेक्ट आंसर्स एक से ज्यादा हैं, ठीक है, तो हम यहाँ पर दो भी सिलेक्ट कर सकते थे दोस्तों, ठीक है, ओके। तो ये ऑप्शन भी यहाँ रहता है। उसके बाद डन कर देंगे तो अगर कोई भी स्टूडेंट दोनों में से एक सिलेक्ट कर लेगा तो वो पास हो जाएगा, उसको पूरे 10 मार्क्स मिल जाएंगे इस क्वेश्चन के, ठीक है। तो ये फैसिलिटी भी है। तो अभी फिलहाल जो एक्चुअल करेक्ट आंसर है वो मैंने सेलेक्ट कर लिया और डन पे क्लिक कर दिया। अब मैं इसको रिक्वायर्ड पर क्लिक कर दूंगा और अब हम ये देखते हैं कि ये देखने में ये वाला हमारा सवाल कैसा लगता है। देखिए हमें फिलहाल सब कुछ वैसे ही भरना पड़ता है तभी हम वहां तक पहुंच पाते हैं। अब देखिए ये ऐसा दिखेगा, ये पहले वाला सवाल था, ये दूसरा वाला है। देखिए ये अलग तरह से डिजाइन हुआ था, ये अलग तरह से डिजाइन हुआ है। मेरा आपको ये इतना समय लगाकर ये सब अलग अलग डिजाइन दिखाने का तात्पर्य ये है दोस्तों कि एक ही तरह का डिजाइन online question paper नहीं हो सकता है, वो बोरिंग होगा। कोई भी इंस्टीट्यूट उसके 100 से 500 डॉलर नहीं देगा, वो अलग दिखना चाहिए, हर एक क्वेश्चन अलग तरह से डिज़ाइन होना चाहिए, तभी वो इंटरेस्टिंग लगेगा, स्टूडेंट्स को भी अच्छा लगेगा, ठीक है। तो ये अलग तरह का डिज़ाइन है, ओके। अब हम वापस जाएंगे। अब दोस्तों मैं एक और क्वेश्चन डिजाइन करके आपको दिखाता हूं, वो अलग तरह से होगा। ये दो तरीके के डिजाइन हो गए, अब तीसरे तरह का क्वेश्चन डिजाइन करके मैं आपको दिखाऊंगा। अब देखिए ऊपर जब प्लस का साइन है यहाँ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन टाइप करूंगा। देखिए मैंने क्वेश्चन टाइप कर दिया, write an essay on Independence Day, ये अलग तरह का एक क्वेश्चन है। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ जाएंगे जहाँ लिखा हुआ मल्टीपल चॉइस ग्रिड, यहाँ क्लिक करेंगे। अब देखिए जहाँ लिखा हुआ है पैराग्राफ, ये सिलेक्ट करेंगे दोस्तों। अब यहाँ जहाँ तीन डॉट्स लगे हैं आप देख सकते हैं, यहाँ क्लिक करेंगे, रिस्पॉन्स वैलिडेशन पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए दोस्तों ये ऊपर जो सवाल है वो है write an essay on Independence Day, यानी कि ये अब हमें क्लाइंट बताएगा कि अगर उसको किसी टॉपिक के ऊपर स्टूडेंट से एक एसे या पैराग्राफ लिखवाना है तो कितने शब्दों का लिखवाना है या कितने कैरेक्टर्स का लिखवाना है या कितनी लाइंस का लिखवाना है, वो हम सेट करके क्लाइंट को देंगे। तो जो स्टूडेंट है वो ऑनलाइन इस क्वेश्चन पेपर में एक पैराग्राफ लिखेगा क्वेश्चंस के जवाब में, ठीक है दोस्तों, आप समझ गए। अब ये वाला कैसे डिजाइन होगा सवाल, ये मैं आपको अब करके दिखाता हूं। देखिए जहां लिखा हुआ है लेंथ, यहां पर आएंगे, इसको लेंथ ही रहने देंगे। अब देखिए लिखा हुआ है मिनिमम कैरेक्टर काउंट, यानी कम से कम कितने कैरेक्टर्स का वो पैराग्राफ होना चाहिए, जवाब होना चाहिए, वो हम यहां से सेट करेंगे, ये क्लाइंट बताएगा। उसके बाद हम यहां से इसको मैक्सिमम भी कर सकते हैं। यहाँ पर मिनिमम लिखा है, लेट से इंस्टीट्यूट आपको ये कहता है कि जी हम यहाँ पर एक मैक्सिमम काउंट रखना चाहते हैं तो वो मैक्सिमम बता देगा। मैं फिलहाल मिनिमम रख के आपको दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर हम नंबर ऑफ कैरेक्टर्स रख देते हैं। लेट से मैंने रख दिया 120, ठीक है। अगर कोई भी व्यक्ति इस सवाल का जवाब पैराग्राफ में लिखता है और वो कैरेक्टर्स 120 से कम होते हैं, ठीक है, तो उस स्टूडेंट को जब वो सबमिट करेगा तो उसको एक रिस्पॉन्स आएगा रेड कलर में लिखा हुआ, वो मैं यहाँ टाइप कर देता हूँ। यहाँ मैं लिख देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर उसको जो आएगा मैं लिख दूंगा आंसर टू शॉर्ट। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसको रिक्वायर्ड फील्ड पे कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पर जहां आंसर की लिखा है यहाँ क्लिक करेंगे। अब इसके भी हम पॉइंट सेट करेंगे। देखिए अगर कोई ये ठीक देता है जवाब तो उसको भी 10 पॉइंट मिलते हैं। ठीक है, अब हमने इसको डन कर दिया। अब हम देखेंगे ये देखने में कैसा लगता है। प्रीव्यू पे जाएंगे, ठीक है, वही हमें भरना पड़ेगा। अब आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर ये सवाल आ गया, write an essay on Independence Day. ठीक है, अब देखिए मैं यहाँ पर लिखना शुरू करता हूँ और उसके बाद सबमिट करके आपको दिखाऊंगा। ठीक है, मैं यहाँ लिखना शुरू करता हूँ। अब देखिए दोस्तों मैंने कुछ टाइप कर दिया है। अब मैं अगर इसको सबमिट करता हूं, अब देखिए यहाँ लिखा हुआ आ रहा है आंसर टू शॉर्ट। ठीक है, तो इसका मतलब ये हो गया कि 120 कैरेक्टर्स अभी पूरे नहीं हुए हैं और जो हमने वहां पर वार्निंग में लिखा था आंसर टू शॉर्ट, वही लिखा हुआ स्टूडेंट को भी दिखेगा। ठीक है, अब मैं यहां पर कुछ और टाइप करता हूं। अब देखिए मैंने जैसे ही ये 120 कैरेक्टर्स पूरे कर दिए वो नीचे से हट गया। ठीक है, आपने भी कई बार देखा होगा दोस्तों, आप कहीं पर कोई फॉर्म भर रहे होते हैं तो ये नीचे लिखा हुआ आता है। अब कम से कम आपको ये पता है कि ये डिज़ाइन कैसे होता है दोस्तों। अभी तक सिर्फ आपने ये देखा था, अब आप डिज़ाइन करना भी सीख गए। आपको पता ही नहीं था ये इतना ज़्यादा आसान है और इतनी आसानी से इसको डिज़ाइन किया जा सकता है। अब आप ये चीज़ सीख चुके हैं दोस्तों। ठीक है, अब हम वापस जाते हैं और एक और तरीका सीखते हैं जो यूनिक है online question paper design करने का। ठीक है, ताकि आप पैसा कमा सकें दोस्तों। अगर एक ही तरीका सीखकर आप चले गए, आप अपने क्लाइंट को एक ही तरीके के online question paper design करके देंगे तो वो आपको पैसे नहीं देगा दोस्तों। आपको बहुत सुंदर, बहुत यूनिक, बहुत बढ़िया चीज़ बना के देनी होगी और बहुत आसान है। ठीक है, तो इसलिए आप इसको सीखते जाइए, मैं आपको सिखा रहा हूं इसी वीडियो में। ठीक है, अब हम वापस जाएंगे। अब हम यहाँ जाएंगे जहां प्लस का साइन है, तो यहाँ से हम एक और क्वेश्चन ऐड करेंगे। ये आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों जो मैं आपको डिजाइन करके आज दिखा रहा हूं। अब देखिए यहां पर मैं एक क्वेश्चन डाल देता हूं, in a leap year February month has 29 days. ठीक है, यानी ये एक सवाल है। ठीक है, क्या ये सवाल ठीक है या गलत है? ठीक है, अब वो मैं आपको यहाँ पे डिजाइन करके दिखाता हूं। ये हमने अभी तक सीखा नहीं है। ठीक है, यानी एक सवाल जो है ये क्या ठीक है, यानी एक लीप ईयर में फरवरी मंथ में क्या 29 दिन ही होते हैं? ठीक है, अब इसका जो जवाब है ट्रू या फॉल्स, यस या नो में हम स्टूडेंट से लेंगे। अब वो कैसे डिजाइन करना है मैं आपको दिखाता हूं। जहां ये ऑप्शन लिखा है यहां क्लिक करेंगे ट्रू, और अब देखिए जो सेकंड ऑप्शन है यहां पर हम लिख देंगे फॉल्स। ठीक है, अब जो एक्चुअल रियल करेक्ट आंसर है इस सवाल का वो भी हम ऐड कर देंगे ट्रू।
ठीक है, और यहाँ से हम पॉइंट्स भी सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद डन पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद ये रिक्वायर्ड पर क्लिक कर देंगे। अब ये देखेंगे कि ये वाला सवाल हमारा कैसा दिखता है। प्रीव्यू पे जाएंगे, वही ऊपर से हम सब भर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये मैं आपको बिना एडिट किए इसलिए दिखाता हूं ताकि आप कहीं रुक ना जाएं। I know कि इसमें समय लग जाता है, लेकिन अब देखिए ये आखिरी सवाल था। In a leap year February month has 29 days, क्या ये सच है, ट्रू है या फॉल्स है? ठीक है, तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये हमारा एक और क्वेश्चन डिजाइन करके हमने यहाँ पर लगा दिया है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है किसी भी question paper के अंदर कि वो question paper का एक समय होता है। online तो है ये नो डाउट, लेकिन जब ये किसी स्टूडेंट के पास जाएगा तो उसको एक पर्टिकुलर समय के अंदर ये सारा question paper सॉल्व करके वापस सबमिट करना है। ठीक है, फाइन। अब वो टाइम हमने कैसे सेट करना है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों ये जो question paper है ये किसी भी स्टूडेंट के पास ईमेल के जरिए इंस्टीट्यूट द्वारा भेजा जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए फ्रेंड्स, कोई भी इंस्टीट्यूट इस तरह के question paper को आपसे डिजाइन करवाकर अपने सभी स्टूडेंट्स को ईमेल कर देगा। ठीक है, वो कैसे करेगा वो भी मैं आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगा ताकि आप पूरा प्रोसेस समझ सकें, तभी आप कमाई कर सकेंगे। ठीक है, लेकिन ये ईमेल जो है या, या जो ये question paper है, हो सकता है स्टूडेंट के पास काफी घंटे पहले या एक दो दिन पहले ही पहुंच जाए, तो वो तो हो सकता है पहले से ही खोल के देख ले। ठीक है, तो ये question paper तभी खुलेगा जब इंस्टीट्यूट चाहेगा और सब के सब स्टूडेंट्स उसी टाइम पर एग्जैक्ट question paper खोल सकेंगे, उससे पहले खुलेगा ही नहीं। उसकी सेटिंग कैसे होगी? देखिए, online question paper जो हैं आजकल वो इस तरह से डिजाइन किए जाते हैं कि फुल प्रूफ होते हैं दोस्तों। ठीक है, उसमें स्टूडेंट्स के लिए कोई भी चीटिंग करने का ऑप्शन नहीं बचता है। ठीक है, तो अब वो डेट एंड टाइम कैसे सेट करी जाएगी कि उसी डेट और उसी टाइम पर एग्जैक्ट उतने ही घंटे, उतने ही मिनट, उतने ही सेकंड पर ये question paper किसी भी स्टूडेंट के सामने लाइव होगा, उससे पहले वो खोल ही नहीं पाएगा। वो सेटिंग डेट की अब मैं आपको करके दिखाता हूं, वो बहुत जरूरी है दोस्तों। अब हम दोबारा अपने फॉर्म पर जाएंगे जहां हम डिजाइन कर रहे थे। जहां आप ऊपर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ तीन डॉट्स लगे हैं, यहाँ क्लिक कर देंगे। नीचे जहां एड ऑन्स लिखा है यहाँ आ जाएंगे। अब देखिए जहां लिखा हुआ है सर्च, यहाँ पर टाइप करेंगे फॉर्म प्रेजेंटर। अब देखिए यहाँ पर आ गया automatically form presenter plus timer. गौर से देखिएगा दोस्तों, ये सब हम आपके लिए रिसर्च करके ढूंढ के लाए हैं। ठीक है, अब देखिए ये खुल गया, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, इसको इंस्टॉल कर लेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब इसमें से एक ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेंगे। अब सबसे नीचे आएंगे, अलाउ पे क्लिक कर देंगे, डन पे क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये अब हमने एक एक्सटेंशन लगा दिया है, इसको अब हम यहाँ से क्लोज कर देंगे जहाँ पे क्रॉस का साइन है। तो फ्रेंड्स ये जो एड ऑन एक्सटेंशन मैंने अभी आपको यहाँ पर एक्सटेंशन लगा के दिखाया, ये मोबाइल फोन में अलग तरह से होता है दोस्तों। ठीक है, ये भी हमने रिसर्च करके आपके लिए रखा हुआ है। अभी मैंने आपको laptop पर दिखाया, यहाँ पर ये इस तरह से हुआ जैसा आपने अभी देखा कुछ सेकंड पहले, लेकिन ये मोबाइल फ़ोन पर ये जो एक्सटेंशन है, टाइम और डेट का एक्सटेंशन मोबाइल फ़ोन पर अलग तरह से सेट होता है। मोबाइल फ़ोन पर ये किस तरह से सेट होता है वो मैं अब आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर ले जाकर दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर दिखाता हूँ कि किस तरह से आपने डेट एंड टाइम को सेट करना है इस online question paper के अंदर। ठीक है, अब देखेंगे इस मेरे मोबाइल में सबसे ऊपर राइट हैंड पे तीन डॉट्स लगे हैं, यहाँ क्लिक कर देंगे। नीचे से देखेंगे आप लिखा हुआ डेस्कटॉप साइट, यहाँ क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देखिए नीचे लिखा हुआ है रिसेंट फॉर्म्स, यहाँ क्लिक कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, हम इसको जूम कर लेंगे यहाँ से, ठीक है, और यहाँ पर आप देखेंगे ये तीन डॉट्स दिख रहे हैं। ये ऊपर वाले तीन डॉट्स नहीं दोस्तों, नीचे वाले तीन डॉट्स, ठीक है, यहाँ क्लिक करेंगे। देखिए जहाँ एड ऑन्स लिखा है यहाँ क्लिक कर देंगे। अब देखिए ऊपर जहाँ पर ये सर्च बार है, देखिए यहाँ क्लिक कर देंगे। यहाँ पर टाइप करेंगे फॉर्म प्रेजेंटर। यही मैंने देखिए आपको अपने laptop पर भी करके दिखाया था। देखिए आ गया फॉर्म प्रेजेंटर प्लस टाइमर। ये मोबाइल फ़ोन में थोड़ा अलग तरह से होता है दोस्तों, ठीक है, इसलिए मैंने आपको मोबाइल फ़ोन पर लाकर दोबारा से दिखाया है, क्योंकि आप में से ज़्यादातर लोग मोबाइल फ़ोन पर ही करेंगे, मुझे पता है, और आप कहीं अटक जाएंगे फिर आपके कमेंट्स आएंगे। मैं वीडियो पूरा बनाता हूं दोस्तों, चाहे लंबा हो जाए, आप सीखेंगे नहीं तो कमाएंगे कैसे, ठीक है। तो अब देखिए जहां पर लिखा हुआ है फॉर्म प्रेजेंटर प्लस टाइमर, यहाँ क्लिक कर दूंगा तो ये देखेंगे दोस्तों ये फॉर्म प्रेजेंटर खुल गया जैसा laptop पर खुला था, ठीक है। अब इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, अब इसको इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। यहाँ से हमने एक ईमेल आईडी चूज कर लिया। अब नीचे आएंगे, अलाउ कर देंगे, अब डन पर क्लिक कर देंगे। अब हम ऊपर से देखिए जहां पर ये क्रॉस का बटन है यहाँ क्लिक कर देंगे, ये क्लोज हो गया। अब आप देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक साइन दिख रहा है, ये वो एड ऑन है जो अभी हमने यहाँ पर ऐड किया है, जिससे हम इस online question paper में डेट एंड टाइम सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको आगे का प्रोसेस laptop पर ही दिखाता हूं, वो वाला प्रोसेस मोबाइल फोन पर भी बिल्कुल वैसा ही होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको अपने laptop पर ले आया हूं। सबसे ऊपर देखिए ये एड ऑन है, ठीक है, जिससे हमने टाइम एंड डेट सेट करनी है। मैं यहाँ क्लिक करूंगा, देखिए जहां लिखा हुआ है फॉर्म प्रेजेंटर प्लस टाइमर, यहाँ क्लिक कर दूंगा। जहां लिखा हुआ है सेटअप, यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब देखिए ये एक फॉर्म ओपन हो रहा है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर सबसे ऊपर जो हमने question paper design किया उसका नाम आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर जहां लिखा हुआ है चेंज इमेज, यहाँ से हम इंस्टीट्यूट का कोई लोगो डाल सकते हैं या इंस्टीट्यूट ही हमें प्रोवाइड करेगा, ठीक है, तो वो आप यहाँ से डाल सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे तो देखिए ये सब टाइटल वगैरह हैं जो हमारे question paper के थे, जो हमने सेट किए थे। अब ये देखिए सब कुछ पहले से सेट है, ये थीम बैकग्राउंड वगैरह ये हमने सब कर दिया था। अब देखिए जहां ये लिखा हुआ है टाइम कंट्रोल, बेसिकली इस एड ऑन से हम टाइम कंट्रोल सेट करने आए हैं दोस्तों। अब देखिए लिखा हुआ control when and how long the form will be accessible, यानी कि हम यहां से ये सेट कर सकते हैं कि हमारा जो online question paper है वो कितनी देर के लिए स्टूडेंट को अपने स्क्रीन पर दिखेगा। ये हम सेट कर सकते हैं कितने बजे, कितने घंटे, कितने मिनट, कितने सेकंड से लेके कब तक ये online question paper किसी भी स्टूडेंट को अपने स्क्रीन पर दिखेगा, वो जहां पर भी खोलेगा, ठीक है। वो हम यहां से सेट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है, और ये बहुत जरूरी है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहां पर दो ऑप्शंस हैं, ऑलवेज, स्पेसिफिक टाइम, ठीक है। हमने स्पेसिफिक टाइम चूज कर लिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर डेट लिखी हुई है, ठीक है। लेट से इंस्टीट्यूट ये चाहता है कि वो अपने स्टूडेंट को ये online question paper भेज तो दे, लेकिन ये स्टूडेंट खोलेगा जिस डेट को, ठीक है, और कितने टाइम पर खोलेगा और कितने देर तक उसको देख सकेगा और उसका जवाब दे सकेगा, ये अब हम यहां से सेट करने वाले हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहां पर जो डेट है वो आज की है 22 सितंबर 2020, ठीक है। यहां से हम डेट बदल सकते हैं। लेट से मैंने ये 22 की जगह 29 कर दी, ठीक है। ये मैं बदल के अक्टूबर कर सकता हूं, 10वां महीना, ठीक है। ये इस तरह से हम बदल सकते हैं, लेकिन मैं अभी फिलहाल इसको वही महीना रखूंगा और वही डेट जो आज की है दोस्तों, क्योंकि मुझे ये खोलकर भी अभी आपको प्रैक्टिकली दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ से हम बदल सकते हैं, वो आपको इंस्टीट्यूट बताएगा कि ये एग्जाम किस दिन सभी स्टूडेंट्स ने लेना है, वो डेट आपने यहाँ डाल देनी है और यहाँ पर टाइम भी डाल देना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर टाइम डाल देता हूँ 5:55 PM और यहाँ पर भी मैंने वही डेट डाल दी जो आज की है दोस्तों, क्योंकि मुझे ये खोलकर अभी आपको दिखाना, नहीं तो ये खुलेगा ही नहीं, ठीक है। अब मैंने इसका एंड टाइम डाल दिया 6:10, ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये वीडियो मैं शाम को शूट कर रहा हूँ आज, तो ये अब मैं इसी टाइम पर खोलकर आपको दिखा पाऊंगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है सेट स्ट्रिक्ट टाइमर, ये मैंने क्लिक कर दिया। अब देखिए ये जो सेट स्ट्रिक्ट टाइमर है, इसका मतलब ये हो गया कि ये जो फॉर्म है, question paper है, online question paper, ये सिर्फ और सिर्फ जो आज की डेट है 22 सितंबर 2020 को पांच बजकर पचपन मिनट पर खुलेगा और छह बजकर दस मिनट पर क्लोज हो जाएगा, ना उसके बाद खुलेगा ना उससे पहले, ठीक है। अब हम यहां से नीचे आएंगे। अब देखिए जहां पर लिखा हुआ है पब्लिश फॉर्म, यहां क्लिक कर देंगे। देखिए लिखा हुआ है फॉर्म पब्लिश्ड सक्सेसफुली। अब देखिए दोस्तों ये जो online question paper है जिसको हम फॉर्म कह रहे हैं, इसका लिंक यहां से निकलेगा, कॉपी लिंक टू क्लिपबोर्ड, ठीक है। ये जो लिंक है दोस्तों यहां से जो बनेगा वो हमारा जो इंस्टीट्यूट या जो क्लाइंट है जिसने पैसे देके हमसे ये online question paper बनवाया है, ये लिंक वो अपने स्टूडेंट्स को ईमेल से भेज देगा, ठीक है दोस्तों। अब देखिए मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया तो ये कॉपी हो गया दोस्तों। अब मैं इसको दूसरे टैब में खोल लेता हूँ ऊपर से। अब देखिए ये जो ऊपर गूगल सर्च बार है, मैं यहाँ इसको पेस्ट कर दूंगा इस लिंक को और एंटर कर दूंगा। तो देखिए दोस्तों ये इस तरह से खुल गया, ठीक है। Presenting form general knowledge, general knowledge ये question paper का नाम था। यहाँ इंस्टीट्यूट का लोगो आ जाएगा सबसे ऊपर, ये स्टूडेंट को ऐसे ही दिखेगा दोस्तों। और ये देखिए लिख रहा है general knowledge will be available in three minutes twenty six seconds. तो अभी तीन मिनट के बाद ये फॉर्म मेरे स्क्रीन पर खुल जाएगा, मैं उसका जवाब दे पाऊंगा, मैं एज ए स्टूडेंट अगर हूं तो। ठीक है, मैं आपको ये प्रैक्टिकली दिखा रहा हूं सारा प्रोसेस करके कि डिजाइनिंग कैसे होती है, उसके बाद इसका लिंक कैसे जनरेट होगा, स्टूडेंट के पास जब पहुंचेगा तो देखने में कैसा लगेगा दोस्तों। ठीक है, तो अभी ये हम वेट करते हैं, जैसे ये टाइम पूरा होगा ये मेरे स्क्रीन पर online question paper खुल जाएगा। मैं इसका आंसर देकर भी आपको दिखाऊंगा, सबमिट करके भी दिखाऊंगा, फिर उसके बाद आपको ये भी दिखाऊंगा कि जो इंस्टीट्यूट है या जो क्लाइंट है जिसने पैसे देकर हमसे ये question paper design करवाया है, जो इतने सारे उसको आंसर शीट्स जाएंगी वो उनको कैसे देखेगा और किस तरह से उनको एक्सेल शीट में चेक कर पाएगा। अब आप देखेंगे दोस्तों यहाँ दिखा रहा है general knowledge is already open, यानी ये question paper का नाम है और मेरे तीन सेकंड नौ सेकंड निकल भी चुके हैं दोस्तों। ठीक है, ये आज की डेट दिखा रहा है। अब यहाँ दिखा रहा है कि ये शुरू हुआ पाँच बजकर पचपन मिनट पे शाम को 22 सितंबर 2020 को, और ये छः बजकर दस मिनट पर ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, अब मैं यहाँ स्टार्ट पर क्लिक करूंगा, यानी जो स्टूडेंट है वो स्टार्ट पर क्लिक करके इस question paper को सॉल्व करना शुरू करेगा। अब आप देख सकते हैं कैसे। अब देखिए यहाँ टाइम दिखा रहा है ऊपर, इतना टाइम बच गया है, टोटल टाइम 15 मिनट का है। ठीक है दोस्तों, फाइन। अब यहाँ पर हम इसको करना शुरू करते हैं। अब देखिए ये question paper जो हमने जल्दी से डिजाइन किया था इस तरह से दिखेगा। ठीक है, अब यहाँ पर हमने अपना ईमेल आईडी डाल देना है। अब देखिए यहाँ पर स्टूडेंट अपना ईमेल आईडी डाल देगा, अपना नाम लिख देगा, अपना रोल नंबर डाल देगा। ठीक है, ओके, उसके बाद नेक्स्ट कर देगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे question paper पहला आ गया, how many days are there in a leap year. ठीक है, मैंने क्लिक किया तीन सौ छियासठ। अब देखिए और नीचे आएंगे, अब यहाँ लिखा हुआ है who is the first prime minister of India, तो जो स्टूडेंट है उसने किया जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, अब उसके नीचे है write an essay on Independence Day, तो स्टूडेंट यहाँ पर अपना एसे लिख देगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर छोड़ दिया। ठीक है, उसके बाद नीचे आएंगे, उसमें क्वेश्चन लिखा हुआ है in a leap year February month has 29 days. ठीक है, ये सवाल ठीक है या गलत है। ठीक है, अब मैंने क्लिक कर दिया फॉल्स। अब देखिए सबसे ऊपर लिखा हुआ आ गया आंसर टू शॉर्ट। ठीक है, अब मैं यहाँ पर कुछ और टाइप करूंगा। अब देखिए जैसे ये पूरे हो गए 120 कैरेक्टर्स, ये हट गया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर सबसे नीचे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आ रही है दोस्तों, submission tracking ID do not change, this is important for tracking purposes, do not change, any change in this will make your submission void. अब देखिए ये जो ट्रैकिंग है ये हर स्टूडेंट की ट्रैकिंग भी हो रही है दोस्तों। ठीक है, इस टूल के जरिए जब वो स्टूडेंट ये question paper सॉल्व कर रहा है। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर दिया जाएगा। अब स्टूडेंट ने online question form paper submit कर दिया दोस्तों। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ आ रहा है thank you for using form presenter, your response has been recorded. अब दोस्तों हम दोबारा से गूगल फॉर्म पर जाएंगे और देखेंगे कि ये जो हमने एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व करके सबमिट किया जो स्टूडेंट भी करेगा तो वो हमें कैसे दिखेगा, ठीक है। ये आपको पूरी साइकिल का पता होना जरूरी है। जब तक आपको ए टू जेड सब कुछ नहीं पता होगा तब तक आप कॉन्फिडेंस के साथ क्लाइंट से काम पकड़ेंगे कैसे, पूरा करके कैसे देंगे अगर आपको खुद ही पूरी नॉलेज नहीं है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये हमारा गूगल फॉर्म है, ये मैंने दोबारा खोल लिया। अब दोस्तों देखिए हम यहाँ पर थे, ठीक है। मैं आपको बिना एडिट किए दिखाता हूं दोस्तों, एक भी स्टेप एडिट नहीं होता है, ठीक है। अब देखिए ये वाला जो पोर्शन है इसको हम यहां से मिनिमाइज कर देंगे, ठीक है। और देखिए सबसे ऊपर क्वेश्चंस के बराबर में लिखा है रिस्पॉन्सेज। अब देखिए एक रिस्पॉन्स आया अभी तक, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्लिक करके आपको वो रिस्पॉन्स दिखाता हूं। अब हम नीचे आएंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि कितने स्टूडेंट्स ने जवाब दिया है। अभी तक तो देखिए एक ही हमने आपके सामने करके दिखाया आपको, ठीक है। तो ये ईमेल आईडी है, मेरा था ईमेल आईडी, यहाँ स्टूडेंट का ईमेल आईडी दिखेगा, यहाँ उसका स्कोर भी दिख जाएगा, यानी 40 में से 20 स्कोर है, ठीक है। अब मैं आपको और डिटेल्स दिखाता हूँ। ऊपर आएंगे, अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। अब हम देख सकते हैं कि जो मैंने जवाब दिए थे वो ठीक थे या गलत थे, यानी स्टूडेंट के जवाब, ठीक है। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है ये पहला सवाल था, अब ये जो जवाब है ये ठीक है। अब ये जवाब ठीक है क्योंकि हमने क्वेश्चन पेपर में जो जवाब डाला था वो यही था, ठीक है। लेकिन अगर कोई इंस्टीट्यूट में जो टीचर इसको चेक कर रहा है, मैनुअली इसको क्रॉस भी करना चाहे, ये डिक्लेयर करना चाहे कि नहीं ये तो सवाल गलत है, तो वो यहाँ से इसको डिक्लेयर कर सकता है कि नहीं ये गलत है, ठीक है। ये चॉइस भी इंस्टीट्यूट में टीचर्स के पास रहती है दोस्तों, ठीक है। अब हम देखिए यहाँ से अगले क्वेश्चन पर जाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक सवाल था, prime minister of India Jawaharlal Nehru, ठीक है, ये भी ठीक था। अब हम अगले क्वेश्चन पर जाएंगे, तो ये हमने एक पैराग्राफ लिखा था। अब देखिए दोस्तों ये जो क्वेश्चन था ये एक एसे या पैराग्राफ लिखने का था, ठीक है। ऑब्वियसली है कि ये तो कोई इंस्टीट्यूट का टीचर पढ़कर ही डिसाइड करेगा कि ये ठीक है कि गलत है, ठीक है। तो वो यहां से डिसाइड करेगा, ठीक है। देखिए जीरो हो गया, अगर टिक है तो 10 हो गए, 10 में से 10, क्योंकि ये क्वेश्चन 10 नंबर का था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम पहले सेव कर देंगे, ठीक है। उसके बाद अगले सवाल पर जाएंगे। अब उसके बाद देखेंगे कि अगला जो सवाल है यहाँ से हम चेक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर था इन ए लीप ईयर, ये एक सवाल था। अब इसका जो हमने जवाब दिया था वो गलत था, ठीक है दोस्तों। तो ये हम इस तरह से अपने सभी स्टूडेंट के जो सवाल के जवाब हैं वो यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। अब जितने भी स्टूडेंट्स ने ये क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया है हमें उनको उनके स्कोर्स भी भेजने हैं, यानी कि वो फेल हुए, पास हुए, कितने नंबर्स उन्होंने स्कोर किए, वो हम कैसे भेजेंगे वो मैं आपको दिखाता हूं। या आप कह लीजिए कि इंस्टीट्यूट कैसे भेजेगा, ठीक है। और वो सब कुछ ऑटोमेटिकली होगा दोस्तों, ठीक है, वो मैं आपको दिखाता हूं। सबसे ऊपर जाएंगे, जहां समरी है वहां क्लिक कर देंगे और नीचे आएंगे जहां लिखा हुआ है रिलीज स्कोर्स, यहां क्लिक कर देंगे। अब आप देखेंगे दोस्तों कि यहां लिखा हुआ है ऑल रिस्पोंडेंट्स, मैं यहां क्लिक कर दूंगा, ठीक है। और उसके बाद यहां पर मैं एक मैसेज दे दूंगा जो सभी लेट से 50 स्टूडेंट्स ने ये वाला online question paper solve कर कर भेजा। अब मुझे उनके मार्क्स उन्हें वापस भेजने हैं कि भाई उन्होंने कितने स्कोर्स किए हैं, ठीक है। तो वो यहाँ से जाएंगे उनको और उनको एक यहाँ से मैसेज भी हम डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है, ऑप्शनल है। लेट से हमने यहाँ एक मैसेज डाल दिया गुड लक, ठीक है दोस्तों। अब जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा सेंड ईमेल्स एंड रिलीज, तो जितने भी स्टूडेंट्स ने ये online question paper answer किया है उनके मार्क्स उनके ईमेल आईडी पर तुरंत पहुंच जाएंगे दोस्तों, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूं सेंड। अब हम ये खोलकर देखते हैं दोस्तों अपनी ईमेल कि किसी भी स्टूडेंट के पास ये जो मार्क्स हैं या जो स्कोर है, जो रिजल्ट है वो कैसा दिखता है जब पहुंचता है ईमेल आईडी पर, ठीक है। वो भी खोल के मैं आपको दिखाता हूं। मैं अपनी एक ईमेल खोल देता हूं। अब एज ए स्टूडेंट मैंने जो एक online question paper solve किया था, ये मेरे को उसका रिजल्ट भी मेरे सामने आ चुका है। तो अब आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है your score has been released for general knowledge. ये हमारे क्वेश्चन पेपर का नाम था, ये हमने ऊपर एक मैसेज डाला था गुड लक, ये हमें नंबर्स मिले हैं। हम यहाँ से व्यू भी कर सकते हैं अपना। मैं व्यू पे क्लिक करूंगा। अब आप देख सकते हैं दोस्तों मैं अपना पूरा क्वेश्चन पेपर और उसके आंसर्स के साथ देख सकता हूँ कि मैंने कहाँ गलतियाँ की थी और कहाँ मैंने ठीक जवाब दिया था, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से ये स्टूडेंट को दिख जाता है। इससे बढ़िया online question paper design करने का सिस्टम हो ही नहीं सकता दुनिया में। बहुत ही यूज़र फ्रेंडली है, बहुत ही बढ़िया है। आप सीख चुके हैं कि online question paper कैसे डिज़ाइन करते हैं दोस्तों। अब दोस्तों मैं आपको ये दिखा देता हूं कि ये जो online question paper आप डिजाइन कर लेंगे, ठीक है, ये आप क्लाइंट को भेजेंगे कैसे, उसके पास कैसे पहुंचेगा, वो मैं आपको दिखा देता हूं। और ये जितने भी रिजल्ट्स आएंगे, स्टूडेंट्स जो इन online question paper को आ, आंसर करेंगे वो एक्सेल शीट में कैसे दिखेंगे। अब मैं आपको दोबारा से गूगल फॉर्म पर लेकर चलता हूं। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं एक्सेल शीट तक कैसे पहुंचेंगे। अब देखिए जहां लिखा हुआ है क्रिएट स्प्रेडशीट, यहां क्लिक करेंगे। अब सबसे ऊपर जहां लिखा हुआ है क्रिएट अ न्यू स्प्रेडशीट, यहां से हम एक नई स्प्रेडशीट ऐड कर देंगे और क्रिएट पर क्लिक कर देंगे। तो आप देखेंगे दोस्तों ये एक हमारे पास एक्सेल शीट में क्वेश्चन पेपर के आंसर्स के डिटेल्स आ चुकी हैं, क्योंकि अभी तक एक ही व्यक्ति ने, जो मैंने ही स्टूडेंट बन के एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया, तो एक ही दिख रही है। अब पूरी डिटेल्स हैं दोस्तों, किस टाइम मैंने पेपर स्टार्ट किया, मेरी ईमेल आईडी क्या है, मैंने क्या स्कोर किया है, मेरा रोल नंबर क्या है, ठीक है, और ये पूरी डिटेल सारी एक्सेल शीट में आ चुकी है, ठीक है। तो इस तरह से ये सब स्टूडेंट की एक्सेल शीट आ जाएगी जो क्लाइंट देख सकेगा। अब मैं आपको ये दिखाऊंगा कि ये online question paper client तक कैसे पहुंचेगा, वो उसको हम ऐड करेंगे। देखिए दोस्तों, अब हम दोबारा Google Forms पे जाएंगे, जहां ये क्वेश्चन है यहाँ पर क्लिक करेंगे और जो ये सेंड बटन है यहाँ क्लिक कर देंगे। अब देखिए नीचे जहां लिखा हुआ है ऐड कोलैबोरेटर्स, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम क्लाइंट की ईमेल आईडी डाल देंगे और यहाँ पर हम चाहें तो कोई मैसेज टाइप कर सकते हैं क्लाइंट के लिए, sir please check an online question paper for general knowledge, और सेंड पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही क्लाइंट इस ईमेल को खोलेगा, ये इसी तरह का फॉर्म उसकी आंखों के सामने दोस्तों खुल जाएगा और यहां से वो रिस्पॉन्सेज चेक कर पाएगा। और यहां से नीचे देखिए मैं आपको ये खोल के दिखा देता हूं, यहां से कॉपी लिंक करके, ठीक है, वो ये क्वेश्चन पेपर अपने स्टूडेंट्स को मेल भी कर पाएगा। तो अब आपने पूरा सर्कल समझ लिया दोस्तों, ठीक है, पूरा सर्कल मैंने आपको पूरा करके दिखा दिया। ओके, ये तरीका है online question paper design करने का, अब आप सीख चुके। देखिए दोस्तों, मेरी ये कोशिश रहती है कि मैं हर वीडियो में आपको ऐसी जानकारियां दूं जिससे आप एक नया स्किल सीखें और कमाई करने की कोशिश भी कर सकें। आप सिर्फ अपने खाली समय में ही मेरे बताए हुए पार्ट टाइम कमाई के तरीकों को ट्राई कर सकते हैं। मैं सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही पार्ट टाइम कमाई करने के तरीके आपको बताता हूं जिनमें आपकी जेब से एक पैसे की भी Investment नहीं होती है दोस्तों। इसके अलावा अगर आप एक फुल टाइम जॉब भी ढूंढ रहे हैं, अभी तक मिल नहीं पाई है किसी कारण से, या फुल टाइम जॉब कर रहे हैं उससे सेटिस्फाइड नहीं है, तो मैंने 10-12 वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डाल रखे हैं जिनमें मैंने बहुत ही ज्यादा यूनिक अनसुनी ट्रिक्स के बारे में जानकारियां दी हैं, जिनको फॉलो करके सैकड़ों हजारों लोगों की फुल टाइम नौकरियां लग चुकी हैं। मैं उन वीडियोस के लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आपके पास अगर समय हो आप उन वीडियोस को भी जरूर देख लीजिए। उनमें जो ट्रिक्स और तरीके मैंने बताए हैं, अगर आप उन्हें फॉलो करते हैं, वो बिल्कुल प्रैक्टिकल हैं, तो आपकी मन मुताबिक फुल टाइम नौकरी भी जल्दी से जल्दी लग सकती है। तो ये थी video friends, thank you very much.